हेलो फ्रेंड्स, मैं Dr saroj chahar और आज मैं आप लोगों के साथ इस वीडियो में डिस्कस करूंगी पेपर फर्स्ट की यूनिट फर्स्ट के सात सालों में आए हुए वेरी शॉर्ट और शॉर्ट क्वेश्चंस के आंसर्स। तो हम शुरू करते हैं यहाँ पर पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है, बाइलेटरल सिमेट्री क्या होती है? द्विपार्श्व सममिति, बाइलेटरल सिमेट्री, ये कई बार आया हुआ है ये प्रश्न। बाइलेटरल द्विपार्श्व में हमें जो लिखना है वो हम क्या लिखेंगे? ऐसे एनिमल्स या ऐसे जंतु जिसमें अधर पृष्ठतल यानी डॉर्सल और वेंट्रल, अग्र पश्च सिरे यानी एंटीरियर और पोस्टीरियर पार्ट जो है बिल्कुल स्पष्ट होते हैं। डॉर्सल वेंट्रल पाया जाता है भाग और एंटीरियर और पोस्टीरियर सिरे बिल्कुल स्पष्ट होते हैं और केवल एक ही ऐसा तल या एक ही ऐसा अक्ष होता है जहां से उस जीव को दो बराबर भागों में बांटा जा सकता है और ऐसी काट से जंतु को दाएं और बाएं भाग में बांटा जाता है। बाई लेटरल, बाई मतलब दो, लेटरल मतलब पार्श्व, दो दाएं और बाएं भागों में बांटा जा सकता है। ऐसे जीव को क्या कहेंगे? Bilateral symmetry. वापस ध्यान रखें हमें क्या लिखना है इसमें, ऐसे जीव या ऐसे एनिमल्स जिसमें डॉर्सल और वेंट्रल स्पष्ट है, जिसमें एंटीरियर और पोस्टीरियर स्पष्ट है, तो केवल एक ही ऐसा अक्ष रहता है जहां से उस एनिमल को दो बराबर भागों में बांटा जा सकता है और दोनों जो बराबर भाग हैं वो एक राइट साइड होगा और एक लेफ्ट साइड होगा। ठीक है, तो राइट और लेफ्ट साइड में दाएं और बाएं भाग में बांटा जाता है। ऐसे एनिमल्स आते हैं बाइलेटरल सिमेट्री के अंतर्गत और इनके अंदर हेलमिन्थीस, आर्थ्रोपोडा, मोलस्का और कॉर्डेटा सभी जो है वो किस में आते हैं? बाइलेटरल समिति में आते हैं। ठीक है, तो ये हो गया बाइलेटरल सिमेट्री में जो हमें ध्यान रखना है। डॉर्सल वेंट्रल साइड स्पष्ट है, एंटीरियर पोस्टीरियर साइड स्पष्ट है, उसमें केवल एक ही अक्ष के द्वारा एनिमल को दो बराबर भागों में बांटा जा सकता है और वो भाग में से एक दायां भाग होगा, एक बायां भाग होगा। और इस प्रकार के में कौन से एनिमल्स आते हैं? हेलमिन्थीस, आर्थ्रोपोडा, मोलस्का और इकाइनोडर्मेटा। सेकेंड क्वेश्चन हम लेते हैं, द्विस्तरीय और त्रिस्तरीय जंतुओं में अंतर बताओ, यानी diploblastic and triploblastic. Diplo triplo, di tri, दो स्तर और तीन स्तर। हमें यहाँ किससे शुरू करना है? विकास के दौरान दो जनन स्तर वाले, दो जनन स्तर वाला गैस्ट्रुला। गैस्ट्रुलेशन जो प्रक्रिया होती है उसमें तीन लेयर या दो लेयर का फॉर्मेशन होगा। ठीक है, यानी लेयर फॉर्मेशन, एक्टोडर्म, मीजोडर्म और एंडोडर्म का फॉर्मेशन होता है गैस्ट्रुलेशन में। तो ये उसी से संबंधित स्तर है। दो स्तर मतलब ऐसे गैस्ट्रुला जिसमें एक्टोडर्म और एंडोडर्म बनी है, दो जनन स्तर है। त्रिस्तर मतलब ऐसे गैस्ट्रुला जिसमें एक्टो, एंडो और मीजोडर्म तीन जनन स्तर बनी है।
तो वो क्या कहलाएँगे? जिनमें दो जनन स्तर बनी है वो डिप्लोब्लास्टिक कहलाएँगे। जिनमें तीन जनन स्तर बनी है यानी एक्टो, मीजो और एंडोडर्म तीनों जनन स्तर बनी है, वो कहलाएँगे ट्रिप्लोब्लास्टिक, त्रिकारकीय या त्रिस्तरीय जंतु। और द्विस्तरीय जंतु में एग्जाम्पल है पॉरीफेरा और सिलेंट्रेटा, और उसके बाद के सारे किसमें आते हैं? ट्रिप्लोब्लास्टिक में, यानी triploblastic three germ layers are formed during gastrulation, और इन तीन जर्म लेयर से फिर आगे पूरे जीव का निर्माण होता है। डिप्लोब्लास्टिक मतलब दो जर्म लेयर बनती हैं गैस्ट्रुलेशन के दौरान, या हम कह सकते हैं ऐसा गैस्ट्रुला जिसमें दो जनन स्तर है तो वो उनसे जीव का निर्माण हुआ है तो वो कहलाएगा डिप्लोब्लास्टिक, और जिनमें तीन जनन स्तर हैं वो कहलाएँगे ट्रिप्लोब्लास्टिक। पॉरीफेरा और सिलेंट्रेटा है डिप्लोब्लास्टिक, उसके बाद के सारे हैं ट्रिप्लोब्लास्टिक। ठीक है, अब हम लेते हैं संघ प्रोटोजोआ के वर्गों का नाम। संघ प्रोटोजोआ के जो वर्ग हैं इसमें आपका स्पष्ट नहीं दिख रहा है, आपकी जो सीबीएच की बुक है उसमें आपको ये टेबल बिल्कुल क्लियर दिखेगी, और ये प्रश्न आगे भी आएगा वो हम उसमें डिस्क्राइब कर देंगे, तो आपको ये टेबल याद करनी है। प्रोटोजोआ क्लासिफिकेशन के वर्गों का नाम, तो आप ये चार्ट याद कर लें और ये इसका आगे भी आएगा प्रश्न, तब हम इसको डिस्कस कर लेंगे। ठीक है, अब हम लेते हैं इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन, समखंडीय और समखंडीय विखंडन क्या होता है? मेटामेरिक सेगमेंटेशन। मेटामेरिक सेगमेंटेशन क्या होता है? मेटामेरिक सेगमेंटेशन, सेगमेंटेशन का जो प्रश्न है उसमें दो तरह से आ सकता है, सुपरफिशियल सेगमेंटेशन और मेटामेरिक सेगमेंटेशन। तो मेटामेरिक सेगमेंटेशन में क्या है? समखंडीय, समखंडीय विखंडन, समखंडीय विखंडन, इसमें न सिर्फ बाह्य आवरण समखंड दिखाई देता है, यानी ऐसा नहीं है कि ये बाहर से हमें ऐसा दिख रहा है कि इसमें खंड अंदर डिवाइड है, अंदर के पार्ट, तो बाहर से तो खंड दिखाई दे रहे हैं, लेकिन अंदर खंडी भवन नहीं है, अंदर खंडी भवन नहीं है, तो उसको तो क्या कहते हैं? सुपरफिशियल, जो केवल ऊपर ऊपर से दिख रहा है कि खंड विभाजित है लेकिन अंदर से खंडी भवन नहीं है। लेकिन मेटामेरिक में क्या है, न सिर्फ बाह्य आवरण समखंड दिखाई देता है बल्कि खंडों के अंदर के अंतरांग भी, यानी इंटरनल ऑर्गन्स जो हैं उनमें भी हर खंड में एक दूसरे की तरह अंतरांग दोहराए जाते हैं, हर खंड में दूसरे की तरह ही अंतरांग दोहराए जाते हैं। इसे हम बहुत सिंपल याद रखें, एनालिडा हमने पढ़ा है, एनालिडा में हमारे में जो डिटेल स्टडी है वो है लीच की।
तो लीच के अंदर हमने उसके सिस्टम्स पढ़े हैं, तो लगभग हर खंड के अंदर, हर खंड के अंदर जो अंतरांग है उनकी रिपीटेशन हो रही है। जिस तरह से रेल का डब्बा होता है, रेल होती है उसमें डब्बे हैं, तो उन डब्बे में अंदर की तरफ अगर हम जाते हैं तो उनका सिटिंग अरेंजमेंट लगभग कईयों में एक समान होता है। उनमें वो पंखे का लगना, खिड़की, खिड़की का होना, बल्ब का लगना लगभग एक जैसा होता है। तो इसी तरह से मेटामेरिक सेगमेंटेशन क्या है, केवल बाहर से ही खंडी भवन नहीं है, केवल बाहर से ही खंड नहीं दिखाई दे रहे हैं, बल्कि अंतरांग जो है वो भी हर खंड में दूसरे की तरह दोहराए जाते हैं। तो इसको कहेंगे वास्तविक खंडी भवन या समखंडीय खंडी भवन। और इसमें जो है एग्जाम्पल जो बहुत क्लियर दिखता है वो है एनालिडा। और एनालिडा के बाद के जो एनिमल्स हैं उनमें भी खंडी भवन पाया जाता है, लेकिन वो इवोल्यूशन के कारण स्पष्ट नहीं है। तो the best example to understand metameric segmentation is Annelida, और जिसमें एग्जाम्पल हमने किया है हिरुडिनिया लीच का, ठीक है। तो इसको कहेंगे मेटामेरिक सेगमेंटेशन या वास्तविक खंडी भवन। अब हम लेते हैं समिति क्या है, सिमेट्री क्या है। सिमेट्री यानी कोई भी जीव जिसमें शरीर के विभिन्न भागों की ज्यामितीय व्यवस्था, ज्योमेट्रिकल अरेंजमेंट जो होती है उसकी, उसको कहते हैं सिमेट्री। ज्योमेट्रिकल अरेंजमेंट, किसी भी एनिमल का जो शरीर है उसके जो विभिन्न भाग है उसकी ज्यामितीय व्यवस्था, ज्योमेट्रिकल अरेंजमेंट जो है वो उसकी सिमेट्री कहलाती है। और इसमें द्विपार्श्व समिति जो हम अभी पढ़ करके गए हैं, ऐसे एनिमल्स जिसमें डॉर्सल, वेंट्रल और एंटीरियर पोस्टीरियर स्पष्ट है, तो उनमें केवल एक ही अक्ष ऐसा होता है जहाँ से एनिमल को दो बराबर भागों में बांटा जा सकता है। एक लेफ्ट साइड होती है और एक राइट साइड होती है, जिसमें मोलस्का, आर्थ्रोपोडा एग्जाम्पल है और कॉर्डेट्स भी इसका एग्जाम्पल है। अरीय समिति, अरीय समिति के अंतर्गत वो आते हैं जिनके अंदर ओरल और एबोरल सरफेस होता है। यानी हम अरीय समिति का आते ही हमारे दिमाग में छतरी की आकृति आनी चाहिए। छतरी की आकृति यानी इस तरह से, तो छतरी में एक तरफ हैंडल होता है और दूसरी तरफ ऑपोजिट साइड है, तो ओरल और अबोरल यानी माउथ वाला पार्ट और उसके ऑपोजिट वाला पार्ट। तो इस तरह की जो संरचना वाले एनिमल्स होते हैं उनके अंदर क्या पाई जाती है, रेडियल सिमेट्री, अरीय समिति। तो इस तरह के एनिमल्स किसमें होते हैं, इकाइनोडर्मेटा। किसमें है, इकाइनोडर्मेटा में। और एसिमेट्री यानी कोई सिमेट्री ही नहीं है। तो एसिमेट्री किसमें होती है, जैसे अमीबा में। अमीबा में कोई सिमेट्री नहीं है क्योंकि कोई संरचना ही फिक्स नहीं है। अब संरचना फिक्स नहीं है तो कोई सिमेट्री भी फिक्स नहीं है। तो सिमेट्री मतलब क्या है, शरीर के विभिन्न भागों की ज्यामितीय व्यवस्था को कहते हैं समिति।
द्विपार्श्व सममिति जैसे Mollusca, Arthropoda, chordates, radial symmetry जैसे इकाइनोडर्मेटा, एसिमेट्री जैसे प्रोटोजोआ में भी हमें एग्जाम्पल देना है अमीबा का, कि अमीबा में कोई सिमेट्री नहीं होती है क्योंकि अमीबा की कोई फिक्स संरचना ही नहीं होती है। अब हम लेते हैं साइजोसिलोमेट क्या है। साइजोसिलोमेट में शब्द आ रहा है सिलोम। सिलोम किस प्रकार से बनी है, देह गुहा किस प्रकार से बनी है, उसके आधार पर दो प्रकार हैं, साइजोसिलोमेट एंड एंट्रोसिलोमेट। इसका डायग्राम मैं आपको आगे भी दिखाऊंगी, लेकिन पहले हम साइजोसिलोमेट अगर पूछा जाता है तो हमें क्या करना है। साइजो का अर्थ होता है स्प्लिटिंग। स्प्लिट मतलब we part, जैसे कोई एक ये पूरा हिस्सा है, ये पूरा हिस्सा है कोई, और किसी कारण से इसके जो बीच में, यहाँ से बीच से ये सेपरेट होकर के दो पार्टीशन बन जाए और बीच में गैप हो जाए, तो उसको क्या कहेंगे? स्प्लिटिंग। उसको क्या कहते हैं? स्प्लिटिंग। तो साइजोसिलोमेट का मतलब होता है स्प्लिटिंग। तो हमें क्या बताना है, देह गुहा कैसे बन रही है, देह गुहा किस प्रकार से बन रही है, उसी के आधार पर यह नाम है सिलोमेट, यानी सिलोम किस प्रकार से बन रही है। इन प्राणियों की देह गुहा का निर्माण मीजोडर्म के विपाटन से, यानी एक लेयर बनी मीजोडर्म की और वो एक लेयर जो बनी है वो बीच में से सेपरेट हो गई और बीच में स्पेस क्रिएट हो गया। ये जैसे ये बनी है पूरी, बीच में से सेपरेट हो गई, ये दोनों दोनों दूर हो गई और इस तरह से बीच में ये सिलोम बन गई। तो इस तरह की जो अगर सिलोम बनती है उस प्रकार को क्या कहते हैं? साइजोसिलोमेट। देह गुहा का निर्माण, देह गुहा का निर्माण मीजोडर्म के विपाटन से होता है, उसको कहते हैं साइजोसिलोमेट। दो मीजोडर्म स्तरों के बीच जो गुहा है वो देह गुहा कहलाती है, और जो मीजोडर्म के विपाटन से या स्प्लिटिंग से बनती है उसको क्या कहेंगे? साइजोसिलोमेट। इसके बारे में थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन और डायग्राम आगे भी बताऊंगी। यहाँ हम ध्यान रखें कि किस किस प्रकार के एनिमल्स में साइजोसिलोमेट प्रकार की सिलोम बनती है। तो प्रोटोस्टोमेटा, प्रोटोस्टोमा जो प्राणी होते हैं, प्रोटोस्टोमा, प्रोटोस्टोमा कौन से होते हैं? वो एनिमल्स जिसमें ब्लास्टोपोर से माउथ का निर्माण हो रहा है। ब्लास्टोपोर से या ब्लास्टोमोर के पास वाली जगह से माउथ का निर्माण हो रहा है, वो कहलाते हैं प्रोटोस्टोमा। प्रोटो मतलब प्रिमिटिव, पहले का, स्टोमा मतलब ओपनिंग। तो जो ब्लास्टोपोर बनी थी डेवलपमेंट के टाइम पर, ठीक है, ब्लास्टुला के टाइम पर, उसी ब्लास्टोपोर से माउथ बन जाएगा या उसी ब्लास्टोपोर के पास में ही माउथ का निर्माण होगा। तो इस प्रकार के एनिमल्स कहलाते हैं प्रोटोस्टोम एनिमल्स। तो प्रोटोस्टोम एनिमल्स में जो सिलोम होती है उसका डेवलपमेंट किस प्रकार का होता है? साइजोसिलोमेट प्रकार का। और इनमें आते हैं एनालिडा, आर्थ्रोपोडा और मोलस्का। और मोलस्का के बाद वाले जो होते हैं वो ड्यूटेरोस्टोमा के अंतर्गत आते हैं और उनके अंदर जो सिलोम का डेवलपमेंट है वो एंट्रोसिलोमेट प्रकार का होगा। तो ये ड्यूटेरोस्टोमा और एंट्रोसिलोमेट ये अलग से भी प्रश्न आएंगे और आगे भी हम इसको डिस्कस करेंगे जब इसका प्रश्न आएगा। ये हो गया साइजोसिलोमेट। एसिलोमेट, अभी आपको बताया था एसिलोमेट यानी जिसमें सिलोम नहीं पाई जाती है। सिलोम नहीं पाई जाती है मतलब जो मीजोडर्म है वो मीजोडर्म ही नहीं है, मीजोडर्म के स्थान पर मीजोग्लिया है। यानी जब गैस्ट्रुलेशन हो रहा है, जब गैस्ट्रुलेशन हो रहा है तो जो ब्लास्टोसील है ये ब्लास्टोसील सिकुड़ करके समाप्त हो जाती है, तो वो कैविटी खत्म हो गई। ब्लास्टोसील यानी ब्लास्टुला के अंदर जो सिलोम वाली कैविटी है वो खत्म, वो खत्म तो क्या है, एक्टोडर्म और मीजोडर्म स्तर एकदम पास पास आ जाती हैं और उनके बीच में एक्टो और एंडोडर्म के बीच में मीजोडर्म बनती ही नहीं है, बल्कि बीच में द्रव रहता है जिसे क्या कहेंगे, मीजोग्लिया कहते हैं। यानी इसमें मीजोडर्म ही नहीं बनी। तो कुल मिलाकर हम कहते हैं एसिलोमेट यानी जिनमें सिलोम नहीं पाई जाती है, जिसमें केवल एक्टोडर्म और एंडोडर्म है और बीच की जो लेयर है वो मीजोग्लिया है, मीजोडर्म नहीं है, वो क्या है, मीजोग्लिया है। उनको क्या कहेंगे, अगुह्य या एसिलोमेट कहेंगे, ठीक है। और इसके उदाहरण है चपटे कृमि, वो है ही चपटे, उसमें कोई कैविटी नहीं है, तो वो क्या कहलाएंगे, एसिलोमेट प्राणी कहलाएंगे। एसिलोमेट चपटे कृमि जैसे फैसियोला और टीनिया, फैसियोला और टीनिया। चपटे कृमि क्या कहलाते हैं, एसिलोमेट, क्योंकि उसमें सिलोम नहीं होती है। ब्लास्टोसील जो बनती है वो ब्लास्टोसील ही जो है क्या है, समाप्त हो जाती है, सिकुड़ कर समाप्त हो जाती है ब्लास्टोसील। और एक्टोडर्म और एंडोडर्म के बीच में, बीच में मीजोग्लिया भर जाता है, तो इसमें देह गुहा बन ही नहीं पाती है, ये कहलाएंगे एसिलोमेट। अब हम आते हैं रेडिएटा से आप क्या समझते हैं। रेडिएटा मतलब क्या है, रेडिएटा प्राणियों के वर्गीकरण का आधार है, क्लासिफिकेशन का आधार है, बेस ऑफ क्लासिफिकेशन है। इस प्रकार के जो एनिमल्स होते हैं उनमें रेडियल सिमेट्री या बाई रेडियल सिमेट्री पाई जाती है। रेडियल या बाई रेडियल, कभी-कभी बाईलेटरल समिति भी पाई जाती है। इस प्रकार के एनिमल्स में किस प्रकार की सिमेट्री होती है, रेडियल या by radial, sometime bilateral symmetry यानी द्विपार्श्व समिति भी पाई जाती है। इसमें जो एक द्विस्तरीय अनुकूलन है, अ, इसमें अंग तंत्र प्रारंभी होता है, यानी अंग तंत्र किस प्रकार का है, इनिशियल प्रकार का है, प्रारंभिक प्रकार का है, सुस्पष्ट नहीं है, मतलब स्पष्ट नहीं हो रहा है कि जो अंग हैं उनसे कोई सिस्टम बना है या नहीं बना है, ठीक है।
और ये डिप्लोब्लास्टिक होते हैं, इनके टेंटिकल्स में दंश कोशिकाएं होती हैं। टेंटिकल्स में दंश कोशिकाएं आते ही आपके दिमाग में सीलेंट्रेटा के सदस्य आने चाहिए। सीलेंट्रेटा आते ही आपके दिमाग में ओबीलिया और हाइड्रा का एग्जाम्पल आना चाहिए, क्योंकि ओबीलिया की डिटेल स्टडी आपके सिलेबस में है। तो ओबीलिया के बारे में आपने पढ़ा है, और ओबीलिया में हमने क्या पढ़ा है, टेंटिकल्स में दंश कोशिकाएं कोइनोसाइट सेल्स पाई जाती हैं। ठीक है, तो इनमें टेंटिकल्स में दंश कोशिकाएं पाई जाती हैं। ये डिप्लोब्लास्टिक प्रकार का होता है। डिप्लोब्लास्टिक यानी दो जनन स्तर, एक्टोडर्म और एंडोडर्म है, मीजोडर्म नहीं है। अंग तंत्र अभी प्रारंभिक है तो पूरी तरह से जो है स्पष्ट नहीं है कि भी अंग तंत्र कौन कौन सा सिस्टम है, इस प्रकार से नहीं है। कुछ में कॉम्ब प्लेट्स होती हैं। पाचन गुहा का बाहर खुलने वाला प्रमुख छिद्र केवल माउथ होता है, यानी एनस नहीं है। ओनली वन ओपनिंग, और वो ओपनिंग कौन सी है, माउथ। वही माउथ का काम करेगी और वही एनस का काम करेगी। तो अब तो आपको स्पष्ट हो जाना चाहिए क्या हाइड्रा और ओबीलिया की वन ओपनिंग है एलिमेंट्री कनाल की, it works as mouth as well as as anus. ठीक है, अर्थात गुदा का इसमें अभाव होता है। तो इसके एग्जाम्पल क्या आते हैं, निडेरिया, इसके एग्जाम्पल आते हैं निडेरिया एंड टीनोफोरा। तो रेडिएटा अगर आता है तो रेडिएटा में हमें क्या बताना है कि इनमें सिमेट्री किस प्रकार की होती है, रेडियल या बाई रेडियल। रेडिया शब्द ही उसी से बना है, रेडियल या बाई रेडियल। कुछ जंतुओं में बायलेटरल सिमेट्री है और वो भी द्वितीय अनुकूलन है, सेकेंडरी अडेप्टेशन के कारण है। अंग तंत्र प्रारंभिक प्रकार के हैं यानी स्पष्ट नहीं है, डिप्लोब्लास्टिक हैं ये, इनके टेंटिकल्स में दंश कोशिकाएं पाई जाती हैं और इनकी पाचन गुहा में बाहर खुलने वाला एक ही छिद्र होता है, माउथ, एनस नहीं पाई जाती है। और इसमें दो संघ आते हैं, निडेरिया एंड टीनोफोरा। तो जैसे ही रेडिएटा शब्द आता है वैसे ही हमें ओबीलिया या हाइड्रा के कैरेक्टर उसमें डाल देने हैं। अब हम लेते हैं मेटाजोआ। जोआ मतलब एनिमल, मेटा मतलब प्रोटो मतलब प्रारंभिक, मेटा मतलब उसके एडवांस वाला। तो मेटाजोआ मतलब क्या है, मल्टी सेलुलर एनिमल्स। मेटाजोआ मतलब क्या है, मल्टी सेलुलर एनिमल्स। ठीक है, तो इन मल्टी सेलुलर एनिमल्स में कोशिकाएं परतों में या ऊतकों में व्यवस्थित होती हैं, या तो सेल्स किसी लेयर्स में अरेंज होंगी या सेल्स जो है वो टिश्यू में व्यवस्थित होंगी। और इनके अंदर कार्यकीय श्रम विभाजन, यानी जो सेल्स हैं या जो टिश्यूज हैं उनके अंदर डिवीजन ऑफ वर्क होगा, कार्यकीय श्रम विभाजन सुस्पष्ट होता है। इनमें अलैंगिक जनन केवल निम्न स्तर के मेटाजोआ में होगा, बाकी हायर जो हैं उनमें केवल क्या होगा, लैंगिक जनन यानी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ही होगा। तो मेटाजोआ मतलब बहुकोशिकीय प्राणी। सेल्स जो है वो या तो लेयर्स में अरेंज होंगी या टिश्यूज में व्यवस्थित होंगी। सेल्स में श्रम विभाजन होगा।
और जो लोअर जो मेटाजोआ है उनके अंदर तो लोअर मेटाजोआ के अंदर जो है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा, बाकियों में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा। मेटाजोआ को अगेन जो है तीन शाखाओं में बांटा जा सकता है, मीजोजोआ, पैराजोआ एंड यूमेटाजोआ। इसमें जो यूमेटाजोआ है, जहाँ भी शब्द हमारे विज्ञान में यू आता है मतलब वास्तविक बहुकोशिकीय जीव, यानी अलग-अलग प्रकार के सेल्स हैं, उन सेल्स का अपना अपना काम है। जैसे अगर हमारे अंदर है नर्व सेल है, उनका अपना काम है, गोबलेट सेल्स है, उनका अपना काम है, मस्कुलर सेल्स है, उनका अपना काम है, और सभी सेल्स का अपने अपनी संरचना, कार्य विभाजन, केमिकल कंपोजिशन में भी कुछ ना कुछ अंतर पाया जाता है। तो मेटाजोआ मतलब मल्टी सेलुलर एनिमल्स, ठीक है। तो इनमें मीजोजोआ, पैराजोआ या यूमेटाजोआ तीन शाखाओं में इसको विभाजित किया जा सकता है। अब आता है ड्यूटेरोस्टोमिया। ये जैसे मैंने आपको पहले बताया था, ये शब्द प्रोटोस्टोमिया और ड्यूटेरोस्टोमिया। प्रोटो मतलब पहले का, स्टोमा मतलब ओपनिंग, यानी ऐसे एनिमल्स जिसमें अगर ये ब्लास्टोपोर है और इस ब्लास्टोपोर से माउथ बन रही है या इसके पास में माउथ बन रही है, वो कहलाएगा प्रोटोस्टोमिया। और इसके अंतर्गत आते हैं मोलस्का तक के, एनालिडा, आर्थ्रोपोडा, मोलस्का तक के सदस्य। हायर बाकी इसके बाद के जो है यानी इकाइनोडर्मेटा और उस कॉर्डेट्स जो है वो ड्यूटेरोस्टोमिया में आते हैं। मतलब ब्लास्टोपोर से या ब्लास्टोपोर के पास वाली जगह एनस बनता है, माउथ नहीं बनता है, माउथ उसके ऑपोजिट साइड में बनता है, तो उसको कहते हैं ड्यूटेरोस्टोमिया। जिन जंतुओं में भ्रूणीय कोरक रंध्र, भ्रूणीय कोरक रंध्र यानी ब्लास्टोपोर बंद होने के स्थान पर या उसके निकट वयस्क में गुदा बन जाती है तो उसको क्या कहते हैं? ड्यूटेरोस्टोमा। ड्यूटेरोस्टोमिया के अंतर्गत जो है इकाइनोडर्मेटा, फिर हेमिकॉर्डेटा और कॉर्डेटा इसके अंतर्गत आते हैं। इसका डायग्राम वापस आपको आगे मैं बताऊंगी, प्रोटोस्टोमिया और ड्यूटेरोस्टोमिया का वो डायग्राम जो आपकी बुक में है, जो आपके दिमाग में छप जाएगा, जिससे आप इसको कभी भी गलत नहीं करेंगे। अब हम आते हैं पॉरीफेरा संघ के विशिष्ट लक्षण। किसी भी संघ के लक्षण अगर पूछे जाते हैं, सबसे पहला हमारा काम होता है कि हम उसके शब्द का संधि विच्छेद करें। पॉरीफेरा, पोर बियरिंग बॉडी, यानी सबसे पहला इसमें हमें क्या बताना है कि पॉरीफेरा संघ के अंदर वो सदस्य आते हैं जिनके शरीर पर छोटे-छोटे पोर्स होते हैं। तो हमें सबसे पहला पॉइंट इसका क्या लिखना है, पोर्स वाला लिखना है। तो इसमें क्या क्या निम्न कोटि के बहुकोशिकीय जंतु हैं और इनमें जो है इनके शरीर पर थर्ड थर्ड पॉइंट हम पहले लिखेंगे, इनके शरीर पर ऑस्टिया के रूप में अनेक छिद्र पाए जाते हैं। मैंने क्या बोला है, थर्ड स्टेप हम पहले लिखेंगे क्योंकि third step is related to the name Porifera से। तो पॉरीफेरा पोर बियरिंग बॉडी, इनके शरीर पर ऑस्टिया के रूप में अनेक छोटे छोटे छिद्र होते हैं, अतः इन्हें छिद्रधारी प्राणी कहते हैं। सबसे पहला पॉइंट हम ये लिखेंगे। उसके बाद हम लिखेंगे ये वाला पॉइंट, इसका कॉमन नेम। कॉमन नेम क्या है इनका? स्पॉन्ज। इन सदस्यों, इस संघ के सदस्यों को स्पॉन्ज कहते हैं। उसके बाद हम इसके बाकी के कैरेक्टर लिखेंगे। वो बाकी के कैरेक्टर में आएगा कि ये हैं तो मल्टीसेलुलर, लेकिन निम्न कोटि के मल्टीसेलुलर हैं। जब हमने पढ़ा मेटाजोआ तो है, लेकिन मेटाजोआ किस प्रकार के हैं, जिनके अंदर अभी वास्तविक जो है, वास्तविक जो है बहुकोशिकीय जंतु नहीं है, यानी अंग तंत्र स्पष्ट नहीं है, ठीक है। तो ये जो है निम्न कोटि के बहुकोशिकीय जंतु हैं, इनमें शारीरिक संगठन कोशिकीय स्तर का ही होता है, यानी अभी इसमें जो है शारीरिक संगठन एडवांस नहीं हुआ है और इनमें ऊतक भी नहीं पाए जाते हैं। तो हमने इसमें पढ़ा था ना कि सेल्स जो है वो परतों में अरेंज होते हैं या सेल्स जो है वो ऊतक, सेल्स जो है वो परतों में अरेंज होते हैं, या ये अभी हम यहाँ पढ़ करके गए हैं, हाँ, परतों में होते हैं या ऊतक में व्यवस्थित। तो अभी इसके अंदर क्या है, ऊतक भी नहीं बने हैं। जो पॉरीफेरा के जो सदस्य हैं इनमें अभी ऊतक भी नहीं बने हैं। इस प्रकार से ये निम्न प्रकार का बहुकोशिकीय जंतु है, निम्न प्रकार का बहुकोशिकीय जंतु है। शारीरिक संगठन अभी कोशिकीय स्तर का ही है, अभी इसमें ऊतक नहीं बने हैं। फिर हम लेंगे इसमें की कैरेक्टर ऑफ क्लासिफिकेशन क्या है। इनके अंदर जो की कैरेक्टर ऑफ क्लासिफिकेशन है वो है इनका एंडोस्केलेटन। एंडोस्केलेटन जो है वो या तो कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है या सिलिका का बना होता है या स्पॉन्ज होते हैं, एंडोस्केलेटन नहीं होता है। तो की कैरेक्टर ऑफ क्लासिफिकेशन हमें इसमें लेना होता है कि जो इसका जो आगे का फर्दर क्लासिफिकेशन है पॉरीफेरा का, it is based on the type of endoskeleton, या तो कैल्शियम कार्बोनेट का बना होगा या सिलिका का बना होगा या के स्पिक्यूल्स होंगे, कंटिकाएं होंगी, या स्पॉन्जी जंतु होता है। तो अंतः कंकाल इनका की कैरेक्टर ऑफ क्लासिफिकेशन है। फिर हम लेते हैं एक और जो मेन चीज़ कि इसके अंदर सारे जो सिस्टम होते हैं, पाचन है, जनन है, उत्सर्जन है, ज़्यादातर रेस्पिरेशन है, ज़्यादातर जो सिस्टम होते हैं वो कैनाल सिस्टम के द्वारा संपन्न होते हैं। किसके द्वारा? नाल तंत्र। इनमें नाल तंत्र पाया जाता है और इस नाल तंत्र में ही वाटर का फ्लो होता है। जो छोटे छोटे छेद हैं ऑस्टिया, उनसे पानी अंदर आता है और जो एक बड़ा छिद्र है ऑस्क्यूलम, उनसे पानी बाहर जाता है। तो पानी जब अंदर आ रहा है उसके साथ भोजन के कण आ रहे हैं, और पाचन वाचन होकर के जो बाहर निकल रहा है, अपचित भोजन बाहर जा रहा है। पानी जो अंदर आ रहा है उसके साथ में ऑक्सीजन आ रही है, पानी जो बाहर जा रहा है कार्बन डाइऑक्साइड जा रही है। तो कुल मिलाकर ये जो वाटर का फ्लो के लिए जो सिस्टम है इसके अंदर, यही इसके सभी सिस्टम, डाइजेशन है, रेस्पिरेशन है, रिप्रोडक्शन है, एक्सक्रीशन है, सब सिस्टम जो है इस नाल तंत्र के द्वारा जो पानी का जो फ्लो है उसके द्वारा ही संपन्न होते हैं। तो कैनाल सिस्टम, इसके अंदर कैनाल सिस्टम पाया जाता है, जो अभी तो आप लोगों ने पढ़ा है एस्कोनॉइड टाइप, साइकोनॉइड टाइप, ठीक है, ल्यूकोनॉइड टाइप, तो ये हम इसमें लिख सकते हैं। सबसे सिंपलेस्ट है एस्कोनॉइड टाइप, फिर है साइकोनॉइड टाइप, उससे जटिल है ल्यूकोनॉइड टाइप कैनाल तंत्र, ठीक है। तो कैनाल तंत्र का पाया जाना, क्योंकि ये शॉर्ट में है इसलिए हम इतने ही पॉइंट लिखेंगे। आगे हम चलते हैं, पंच जगत सिद्धांत को बनाने वाले जगतों के नाम लिखिए, यानी कौन कौन से हैं और किसने बनाया है। विटेकर ने, विटेकर ने पंच जगत में जो नाम बांटे हैं, यानी सभी, सभी जीवों को, सभी लिविंग ऑर्गेनिजम्स को जिन पांच जगत में कैटेगराइज किया है वो है Monera, Protista, Plantae, Fungi, Animalia, ठीक है। तो प्लांटी में तो सारे प्लांट्स आ गए, एनिमल्स में सारे एनिमल्स आ गए। मोनेरा के अंदर यूनिसेलुलर प्रोकैरियोटिक एनिमल्स हैं, एनिमल्स नहीं, यूनिसेलुलर प्रोकैरियोटिक जीव हैं। प्रोटिस्टा के अंदर कौन से हैं? यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक, ठीक है। और फंजाई के अंदर सारे कवक हैं। तो इस तरह से ये पांच जगत के नाम क्या है? मोनेरा, प्रोटिस्टा, प्लांटी, फंजाई और एनिमलाई। और ये पंच जगत अवधारणा किसके द्वारा दी गई? विटेकर के द्वारा दी गई। अब हम लेते हैं खंडी भवन के प्रकार। खंडी भवन के प्रकार जो हम पहले भी कर चुके हैं वही वापस से रिपीट होगा। Superficial and metameric segmentation, superficial and metameric segmentation, ये आपको मैंने पहले भी बताया था। पहले मेटामेरिक सेगमेंटेशन आया था केवल, तो मेटामेरिक सेगमेंटेशन में हमने क्या बताया था, न केवल बाहर से खंडी भवन है बल्कि खंडों के अंदर के अंतरांग भी हर खंड में एक दूसरे की तरह दोहराए जाते हैं। और इसका बेस्ट एग्जाम्पल है एनिलिडा, जिसमें स्पष्ट दिखता है। उसके बाद दो बार इवोल्यूशन हुआ है, आर्थ्रोपोडा में भी पाया जाता है और कॉर्डेट्स में भी पाया जाता है। और सुपरफिशियल खंड, सुपरफिशियल सेगमेंटेशन यानी सतही में क्या है, सिर्फ बाहर से खंड दिख रहे हैं कि खंडी भवन है, लेकिन अंदर से कोई खंडी भवन नहीं होता है, ठीक है। तो इनको क्या कहेंगे, सुपरफिशियल सेगमेंटेशन। कुछ सिलेंट्रेट व कुछ अन्य कूटगुह्य जंतुओं में, सिलेंट्रेट्स, कुछ सिलेंट्रेट्स और कुछ अन्य कूटगुह्य यानी सीडोसिलोमिक जो एनिमल्स हैं उनमें सुपरफिशियल प्रकार का सेगमेंटेशन पाया जाता है। यानी बाहर से तो ऐसा दिख रहा है कि खंड है, लेकिन अंदर कोई खंडी भवन नहीं होता है, अंदर कोई इस प्रकार का विभाजन नहीं होता है।
अब हम लेते हैं होलोजोइक। होलोजोइक पूर्ण जांतविक, नाम से ही पता चल रहा है, पूरे के पूरे जीव को अंदर ले लेना भोजन के रूप में, तो वो क्या कहलाएगा? होलोजोइक। तो होलोजोइक क्या है? बहुसंख्य मुक्तजीवी प्रोटोजोआ। मुक्तजीवी जो फ्री लिविंग प्रोटोजोआ है, ये क्या करते हैं? पानी में पाए जाने वाले सूक्ष्म जीवाणु, डाई एटम, शैवाल, मृत कार्बनिक पदार्थ, निमेटोडा आदि के को पूर्ण या समुच्च रूप से, पूरा का पूरा अगर छोटा साइज का है वो निगल सकता है तो उसको निगल लेगा, या उसके कुछ कण हैं जिन्हें वो निगल सकता है तो उसको निगल लेगा। निगल करके भोजन प्राप्त करता है तो उनको क्या कहते हैं? होलोजोइक। इस प्रकार के प्रोटोजोआ, इस प्रकार के प्रोटोजोआ प्राणी समभोजी अथवा प्राणी समभोजी अथवा पूर्ण जांतविक यानी होलोजोइक होते हैं, और इनकी भोजन प्राप्त करने की इस विधि को क्या कहेंगे? होलोजोइक न्यूट्रिशन, यानी कि पूरा का पूरा जो पार्ट है उसको निगल लेना, ठीक है, तो उसको क्या कहेंगे? होलोजोइक न्यूट्रिशन। बहुसंख्य मुक्तजीवी प्रोटोजोआ जो जल में उपस्थित भोजन जैसे सूक्ष्म जीवाणु हैं, डाइएटम है, शैवाल है, मृत कार्बनिक पदार्थ हैं, इनको पूर्ण रूप से या समुच्च रूप से निगल करके प्राप्त करते हैं इस भोजन को, वो कहलाएंगे होलोजोइक। ठीक है, अब हम लेते हैं प्रोटोजोआ के उपसंघों के नाम। प्रोटोजोआ के अंदर जो क्लासिफिकेशन है उसका आधार क्या है? उनमें पाया जाने वाला लोकोमोटरी ऑर्गन, यानी जिसकी सहायता से वो लोकोमोशन करते हैं। जैसे ही हमारे दिमाग में प्रोटोजोआ, जैसे ही हमारे प्रोटोजोआ सामने आता है, हमारे दिमाग में उसके एग्जाम्पल आने चाहिए। तो प्रोटोजोआ का तीन एग्जाम्पल, तो चार एग्जाम्पल हम याद रखें जिससे हमें पूरा क्लासिफिकेशन याद रहेगा। एक एग्जाम्पल है प्रोटोजोआ का अमीबा, जिसमें कूटपाद पाए जाते हैं यानी सूडोपोडिया। दूसरा एग्जाम्पल है पैरामीशियम। पैरामीशियम में क्या पाए जाते हैं? वो चप्पल की आकृति का है ना, जूते की आकृति का या चप्पल की आकृति का, तो पैरामीशियम जिसमें सीलिया पाए जाते हैं गति करने के लिए। तीसरा युगलिना, युगलिना जिसमें फ्लैजिला पाया जाता है, और युगलिना जो, जो है प्लांट और एनिमल के बीच की कड़ी है, कनेक्टिंग लिंक है। काफ़ी टाइम तक युगलिना को किसमें रखा गया था? प्लांट्स में, क्योंकि इसमें क्लोरोप्लास्ट पाए जाते हैं, ठीक है, लेकिन बाद में अब इसको किसमें रखा गया है? एनिमल्स में। तो युगलिना याद आना चाहिए। और चौथा मलेरिया फैलाने, मलेरिया जिनसे होता है वो है प्लाज्मोडियम। तो ये चार नाम तो हमारे जवान पर प्रोटोजोआ आते ही आ जाने चाहिए। तो प्रोटोजोआ का क्लासिफिकेशन क्या है?
किस आधार पर है? लोकोमोटरी ऑर्गन के आधार पर। सार्कोमेस्टिगोफोरा, सार्को को हम याद रखेंगे सरकना, सरकना यानी सूडोपोडिया की सहायता से कूटपाद पाए जाते हैं। मैस्टिगो मस्ती के साथ चलना, तो मस्ती के साथ चलना यानी फ्लैजिला, ठीक है। तो ऐसे जीव जिनके अंदर सूडोपोडिया या क्या है, फ्लैजिला पाया जाता है गति के लिए, यानी अमीबा और यूग्लिना याद आ गए हमें, ठीक है। तो वो कहलाएंगे सार्कोमेस्टिगोफोरा के अंतर्गत आएंगे। फिर हम पहले लेते हैं सीलियोफोरा। सीलियोफोरा यानी जिनमें सीलिया पाया जाता है, तो इसका एग्जाम्पल क्या आ जाएगा? पैरामीशियम। अब हम लेते हैं ये दो जिनके अंदर लोकोमोटरी ऑर्गन है ही नहीं, लोकोमोटरी ऑर्गन नहीं है तो नहीं है, और लेकिन इनका स्पेशल क्या है, इनमें स्पोर्स बनते हैं। इनमें क्या बनते हैं? स्पोर्स बनते हैं जीवन काल में, इसलिए इनके दोनों नामों में स्पोर आ रहा है, स्पोरोजोआ, नीडोस्पोरा। अब दोनों में स्पोर बन रहे हैं, फिर भी इनको दो उसमें क्यों रखा गया है? क्योंकि इनके स्पोर की संरचना में अंतर है। नीडोस्पोरा का जो स्पोर होता है, जैसे ये स्पोर है तो इसके बाहर निडल जैसी संरचना हम याद रखें, तो ये निडोस्पोरा है, और स्पोरोजोआ का जो स्पोर है ये गोल है खाली, ठीक है, स्पोर शेप का है। तो इसके अंतर्गत स्पोरोजोआ में आता है प्लाज्मोडियम। स्पोरोजोआ में क्या आता है? प्लाज्मोडियम। तो चार नाम कौन कौन से हो गए? Sarcomastigophora, Sporozoa, Cnidospora and Ciliophora. इसका भी आगे क्लासिफिकेशन का एक टेबल जो आपकी बुक में से ही लिया गया है, आपकी बुक में ही है, वो मैं आपके साथ में शेयर करूंगी, जिससे आपको और आसानी से याद रहे। Sarcomastigophora, Sporozoa, Cnidospora and Ciliophora, ये हो गया प्रोटोजोआ के उपसंघों के नाम। अब हम लेते हैं देह गुहा की परिभाषा क्या है, यानी देह गुहा होती क्या है, सिलोम क्या होती है। बॉडी वॉल और एलिमेंट्री कैनाल के बीच का स्थान, ये बॉडी वॉल है मान लो, और ये एलिमेंट्री कैनाल है, ये बीच में क्या है, एलिमेंट्री कैनाल है, ठीक है। तो बॉडी वॉल और एलिमेंट्री कैनाल के बीच का ये जो स्थान है, ये स्थान कहलाता है सिलोम। और ये जो स्थान है ये द्रव से भरा होता है, और इस स्थान के अंदर क्या है, विजरल ऑर्गन्स होते हैं, अंतरांग होते हैं। तो ये जो स्थान है, जो बीच का स्थान, ये मीजोडर्म से स्रावित, मीजोडर्म यानी इसके बाहर की तरफ भी मीजोडर्म है और इसके अंदर की तरफ भी मीजोडर्म है, यानी इसके दोनों साइड में बाहर की तरफ भी और अंदर की तरफ भी मीजोडर्म की लेयर होती है, तो वो कहलाएगा वास्तविक सिलोम, ठीक है। तो सिलोम क्या हुआ, सिलोम की परिभाषा हमें क्या लिखनी है, वह स्थान है जो देह भित्ति और आहार नाल के बीच में स्थित है, जिसमें द्रव भरा हुआ है और सभी अंतरांग यानी विसरल ऑर्गन इसी में स्थित होते हैं।
सिलोम भ्रूणीय परिवर्धन के समय मीजोडर्म के विपाटन से बनती है। मीजोडर्म के विपाटन से जो मीजोडर्म बन, जो सिलोम बनती है उसको साइजोसिलोमेट कहते हैं। तो हम ये लाइन, हम ये वाली लाइन इसमें ना लिखें, हम केवल इतना ही लिखें क्या वह स्थान जो देह भित्ति और एलिमेंट्री कैनाल के बीच का स्थान है, जिसमें द्रव भरा रहता है, जिसमें विजरल ऑर्गन्स होते हैं। सिलोम बनने की विधि के किस प्रकार से बनी है उस उसको दो प्रकार की हो सकती है, साइजोसिलोमेट या एंट्रोसिलोमेट। तो यहाँ हम ये लिख सकते हैं कि जो जो सिलोम है वो अंदर की तरफ भी और बाहर की तरफ भी किससे सराउंडेड है, मीजोडर्म की लेयर से आश्रित होती है। ठीक है, तो ये हो गया सिलोम। अब हम लेते हैं स्पीशीज की परिभाषा क्या है। स्पीशीज, स्पीशीज की परिभाषा क्या है? हमें परिभाषा पर हमें हमेशा ध्यान रखना है कि स्पष्ट परिभाषा होनी चाहिए। एक ही आप याद करो परीक्षा में, खूब सारी याद करने के बजाय, खूब सारी रीडिंग लगाने के बजाय आप एक ही याद करो। ठीक है, अगर आप उसको वैज्ञानिक के नाम के साथ में याद करते हो तो the best है। अगर आपको वैज्ञानिक का नाम याद नहीं है तो भी डजेंट मैटर, आपकी जो डेफिनेशन है वो क्लियर होनी चाहिए। तो स्पीशीज के अंदर वह समूह जाति प्राणियों प्राणियों के वह समूह हैं जिनमें प्राकृतिक रूप से प्राकृतिक रूप से अंतः प्रजनन होता है और जिनके द्वारा उत्पन्न संतान जो है उसमें भी प्रजनन की क्षमता पाई जाती है। प्राकृतिक रूप से अंतः प्रजनन करने की क्षमता रखते हैं और उनके द्वारा उत्पन्न संतानें भी प्रजनन के में सक्षम होती हैं। इस प्रकार के जो सदस्य हैं वो एक स्पीशीज के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, तो प्राकृतिक रूप से अंतः प्रजनन हो सकता है उसमें और उनसे उत्पन्न जो संतानें हैं वो भी प्रजनन में सक्षम होती हैं, उनको कहेंगे स्पीशीज। अब हम लेते हैं सीलेंट्रेटा में विभिन्न वर्गों के नाम लिखिए। सीलेंट्रेटा के विभिन्न वर्ग। सीलेंट्रेटा का नाम आते ही हमारे दिमाग में डायग्राम बन जाना चाहिए। किसका? हाइड्रा और ओबीलिया और ऑरेलिया। क्यों बन जाना चाहिए? क्योंकि ये तीनों हमारे सिलेबस में है। ठीक है, तो इसका विभिन्न वर्गों के नाम क्या हैं? Hydrozoa, Scyphozoa, Cubozoa, Anthozoa. Hydrozoa, Hydra आ गया। स्काइफोजोआ, स्काइफोजोआ, स्काई आसमान, आसमान से धूप आओ चाहे बारिश आओ, हम छतरी यूज करते हैं, स्काइफोजोआ ऑरेलिया। ठीक है, क्यूबोजोआ, यही छतरी क्यूब के शेप की है, क्यूबोजोआ। एंथोजोआ, तो एंथोजोआ के अंतर्गत क्या आते हैं? सी फ्लावर्स, यानी ये पॉलिप अवस्था में ही है। जहाँ सिलेंट्रेटा आता है, हाइड्रा और ओबीलिया आता है, वहीं हमारे दिमाग में दो शब्द आने चाहिए, पॉलिप अवस्था और मेड्यूसा अवस्था। पॉलिप अवस्था और मेड्यूसा अवस्था। और एक आता है पॉलीमॉर्फिज्म, बहुरूपता। सिलेंट्रेटा के सदस्य हैं, उसका एक पूरा चैप्टर है, पॉलीमॉर्फिज्म इन सीलेंट्रेट्स, ठीक है। तो उसी के आधार पर जो है इसका वर्गीकरण हुआ है। हाइड्रोजोआ, हाइड्रोजोआ यानी इसमें पॉलिप अवस्था जो है ये मुख्य है और मेड्यूसा अवस्था आती है बीच में जीवन काल में। स्काइफोजोआ यानी कि मेड्यूसा अवस्था मुख्य है, पॉलिप अवस्था बीच में आएगी। क्यूबोजोआ मतलब ये जो छतरी के जैसी संरचना है ये क्यूब के जैसी है। और एंथोजोआ मतलब इसमें क्या नहीं है, इसमें मेड्यूसा अवस्था नहीं है, इसमें केवल पॉलिप अवस्था है। तो और ये इतने कलरफुल ऐसे लगते हैं जैसे लगता है कि समुद्री फूल हो, क्योंकि ये एक स्थान पर ही बंधे हुए हैं एंथोजोआ, ठीक है। तो ये एंथोजोआ, तो ये ना, चार नाम हो गए सिलेंट्रेटा के विभिन्न वर्ग, Hydrozoa, Scyphozoa, Cubozoa and Anthozoa, ठीक है। अब हम लेते हैं आगे इसमें एंथोजोआ के दो वर्ग हैं, ऑक्टोकॉरेलिया, ऑक्टो मतलब आठ, ऑक्टोकोरेलिया एंड हेक्साकोरेलिया यानी छः, आठ और छः, ठीक है। तो ऑक्टोकोरेलिया एंड हेक्साकोरेलिया जो है ये आएंगे इसके अंतर्गत एंथोजोआ। एंथोजोआ के उपवर्ग है ऑक्टोकोरेलिया एंड हेक्साकोरेलिया, ठीक है। अब हम आ, ये लघुत्तरात्मक प्रश्न शुरू हो जाते हैं। अति लघुत्तरात्मक प्रश्न खत्म हो गए। यहाँ हमारे काफ़ी सारे प्रश्न रिपीट होते हुए हमें दिखेंगे, तो हम इसको फटाफट कर लेते हैं। प्रोटोजोआ और ड्यूटेरोस्टोम, प्रोटोस्टोमा और ड्यूटेरोस्टोमा में अंतर, ये आपको पहले भी मैंने बताया था ना कि ये दोबारा से आएगा। अब यहाँ पर हम लेते हैं इसका अंतर। प्रोटो और ड्यूटेरोस्टोमा में अगर हम चाहें तो सबसे पहले, अगर हम चाहें कि हमें लिखना ही सबसे पहले क्या चाहिए, इसका मीनिंग लिखना चाहिए, प्रोटोस्टोमा और ड्यूटेरोस्टोमा। तो प्रोटोस्टोमा में हमें क्या लिखना चाहिए कि ऐसे एनिमल्स जिसमें यहाँ हम लें ये वाला थर्ड वाला पॉइंट हम पहले लिखेंगे। हम कौन सा पॉइंट पहले लिखेंगे, थर्ड वाला। विकासशील भ्रूणी, भ्रूण में ब्लास्टोपोर मुख में परिवर्तित हो जाता है अथवा पहले ब्लास्टोपोर छिद्र बन जाता है तथा फिर उसी स्थान पर या उसके निकट मुख का निर्माण होता है, उनको क्या कहते हैं, प्रोटोस्टोमा। और ड्यूटेरोस्टोमा में क्या है, विकासशील भ्रूण में मुख का निर्माण ब्लास्टोपोर से काफ़ी दूर पर पाया जाता है, ब्लास्टोपोर गुदा छिद्र में विकसित होती है। तो सबसे पहला पॉइंट हम ये लिखेंगे जो इसके शब्द से आधारित है, शब्द के अनुसार है, ठीक है। फिर हम इसका एग्जाम्पल भी साथ में, क्योंकि हमने लिख लिया था तो हम इसका एग्जाम्पल भी दे देंगे कि प्रोटोस्टोमिया प्रकार के जंतु कौन में सम्मिलित कौन सा है, हेलमेंथीज, एनालिडा और आर्थ्रोपोडा, ठीक है। और इसके हायर यानी इकाइनोडर्मेटा और उसके हायर कौन से हैं, हेमिकॉर्डेटा और कॉर्डेटा, ये हैं ड्यूटेरोस्टोमा प्रकार के जीव। तो ये हम पहले दो एग्जाम, दो पॉइंट लिखें, बाद में हम इसका पॉइंट लिख देंगे कि इसमें विदलन का प्रकार किस प्रकार का है। तो विदलन का प्रकार प्रोटोस्टोमिया के अंदर विदलन निर्धारी प्रकार का है। निर्धारी प्रकार का मतलब क्या है कि डिटर्मिनेट है, यानी विदलन की प्रक्रिया के परिणाम स्वरूप जो कोरक बन रहे हैं उन कोरक का भविष्य, उन कोरक का भविष्य निश्चित है। किसी कारण से यदि एक या दो कोरक हट जाएं या डैमेज हो जाएं तो शरीर के विशेष प्रकार का अंग का निर्माण नहीं होगा। जबकि ड्यूटेरोस्टोमा के जो एनिमल्स हैं उनके अंदर जो विदलन है वो अनिर्धारी प्रकार का है, यानी शुरुआत के टाइम पर खास तौर से 16 कोशिकीय अवस्था तक जो है जो कोरक बन रहे हैं उन कोरक का भविष्य निर्धारित नहीं है। उन, उन कोशिकाओं के अंदर, उन कोशिकाओं के अंदर टोटीपोटेंसी है, पूर्ण क्षमता है, यानी वो आगे चलकर किसी भी अंग का निर्माण करने की क्षमता रखते हैं। ठीक है, तो अनिर्धारित प्रकार का है, यानी इनका भविष्य अनिश्चित होता है। प्रोटोस्टोमिया के अंदर जो है विदलन सर्पिल प्रकार का है, जबकि जो ड्यूटेरोस्टोमा है इसके अंदर विदलन रेडियल प्रकार का है। तो ये दो पॉइंट विदलन से संबंधित हो गए। तीसरा पॉइंट साइजोसिलोमेट और यूस एंट्रोसिलोमेट। प्रोटोस्टोमिया में जो सिलोम का डेवलपमेंट है वो किस प्रकार का है? साइजोसिलियस प्रकार का है, और ड्यूटेरोस्टोमा में एंट्रोसिलस प्रकार की सिलोम है। ठीक है, ये और फिर ये मुख्य अंतर जो मैंने बोला है थर्ड वाला पहले हम लिखेंगे और लास्ट वाला एग्जाम्पल हम पहले लिखेंगे। फिर है इसके अंदर जो यही साइजोसिलोमेट प्रकार का बताया है ना, तो इसके अंदर एंडो, एंडोमीजोडर्म के विकास केवल फोर डी नामक ब्लास्टोम, ये हम पॉइंट छोड़ सकते हैं, कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसमें हम ज़्यादा ना लिखें। और इसका लार्वा अवस्था, इसमें ट्रोकोफोरा लार्वा बनते हैं, ट्रोकोफोरा लार्वा बनते हैं, जबकि इसके जो लार्वा हैं वो किस प्रकार के हैं? स्वतंत्रचारी लार्वा हैं, अर्थात वर्णक डाइप्लूरा के समान है। तो हम चाहें तो चौथा और पांचवा पॉइंट इसमें स्किप कर सकते हैं। उसके बावजूद हमारे पास क्लीवेज के दो पॉइंट हैं, हमारे पास सीलोम का पॉइंट है, हमारे पास इसके अर्थ वाला पॉइंट है और हमारे पास इसका एग्जाम्पल है। ठीक है, अब हम लेते हैं, ये एक प्रश्न एक बार वापस आएगा, रिपीट होगा। दीर्ण गुहा और आंत्र गुहा में की उत्पत्ति क्या है? तो ये वापस रिपीट हो गया, साइजोसिलोमेट और enterocoelomate, origin of schizocoelomate and origin of enterocoelomate. ठीक है, ये <clears throat> वापस रिपीट हो रहा है। इसको हम डायग्राम की सहायता से अगर समझा देती हूँ मैं अभी आपको, क्योंकि ये आएगा वापस से, तो इसे हम एक बार ले लेते हैं। ये आप यहाँ पर देखो, साइजोसिलोमेट और एंट्रोसिलोमेट। इससे भी ज़्यादा इजी डायग्राम है जो आपकी बुक में दे रखा है, मैं वही वाला डायग्राम आपके साथ में शेयर करूं क्योंकि उसमें से आपका पहले पढ़ा हुआ है।
ये कुछ डायग्राम मैंने आपकी बुक में से ही लिए हैं, जैसे सिमेट्री वाला प्रश्न आते ही आपको ये वाला डायग्राम दिमाग में आना चाहिए। स्फेरिकल सिमेट्री, रेडियल सिमेट्री, ये spherical symmetry, radial symmetry, bilateral symmetry and asymmetry, ठीक है। फिर हम जो है ये आ गया जो आपकी बुक का डायग्राम है, साइजोसिलोमेट एंड एंट्रोसिलोमेट। साइजोसिलोमेट के अंदर आप यहाँ पर देखें, ये जो एंडोडर्म है इसकी, इससे कुछ कोशिकाएं बाहर बनती हैं, इसी की कोशिकाएं एंडोडर्म की, और एंडोडर्म से ये जो कोशिकाएं बनी हैं ये फोर डी सेल्स कहलाती हैं। और ये जो फोर डी सेल्स हैं, पहले ये सेल्स जो है ये बढ़ कर के, आ, ये यहाँ आप देखिए सेकंड पॉइंट में, सेकंड डायग्राम में ये बढ़ करके ये सेल्स पूरी बन गई, इस तरह से बढ़ती गई बाहर, है ना। और उसके बाद में इन सेल्स में बीच में, इन सेल्स में बीच में स्पेस क्रिएट हो गया, बीच में क्या हो गया, पार्ट पट सेपरेट हो गई, और इस तरह से ये मीजोडर्म से आस्तरित है बीच की कैविटी। तो ये तो क्या हो गई, साइजोसिलोमेट, ठीक है। और एंट्रोसिलोमेट में क्या है, ये जो अंदर की जो ये आर्केंट्रॉन बनी है, क्या बनी है, आर्केंट्रॉन, इसी आर्केंट्रॉन के दोनों साइड से उभार बनता है और दोनों साइड से उभार बनकर ये बड़ा होता जाता है और बाद में जो है ये यहाँ से इसके मेन इससे सेपरेट हो जाएगा और इस तरह से जो बनती है इसको क्या कहेंगे, एंट्रोसिलोमेट, ठीक है। तो ये आप डायग्राम जो है ये उसके साथ में याद रख लें। यहाँ पर भी ये सेम ही डायग्राम दे रखा है, देखो ये क्वेश्चन वापस आया हुआ है। यहाँ पर आप देखें, पहली क्या है, साइजोसिलोमेट प्रकार की बताई है और दूसरी क्या बताई है, एंट्रोसिलोमेट प्रकार की। तो साइजोसिलोमेट, ये एंट्रोसिलोमेट के अंदर आप देखें यहाँ पर ये जो आर्केंट्रॉन है, ये आर्केंट्रॉन है और इस आर्केंट्रॉन के साइड से यहाँ से जो है ये पाउच जैसी संरचना बन रही है और ये बाद में इससे सेपरेट हो जाएगी। तो इस तरह का डेवलपमेंट अगर होता है तो ये एंट्रोसिलोमेट है। और साइजोसिलोमेट में क्या है, ये जो अंदर की जो गट वॉल है इसी से कुछ सेल्स सेपरेट होती हैं और एक सेल की पट्टी बन गई पूरी, और पट्टी बन गई सेल्स की, बीच में उसमें से जो है पार्टीशन हो जाएगा और इस तरह से सिलोम का निर्माण होगा, तो वो कहलाएगी साइजोसिलोमेट, ठीक है। ये प्रश्न बार बार आता है, इम्पॉर्टेंट भी है फर्स्ट यूनिट में से, तो ये आपको इस तरह से इसका डायग्राम के समेत जहाँ आप बनाएंगे वहाँ ज़्यादा इम्प्रेसिव होगा, ठीक है। अब हम लेते हैं एनिमल स्पीशीज़ का हो गया था ये ओरिजिन, ठीक है। ये Origin of schizocoelomate and origin of enterocoelomate. फिर हम लेते हैं पंचजगत योजना। पंचजगत योजना का देखो जो शॉर्ट में अगर प्रश्न पूछा है ना तो हम केवल विटेकर का नाम लिखेंगे। फिर हम ये जो पूरा इसको डिस्क्राइब करने की ज़रूरत नहीं है, हम आधार बता देंगे कि सेल की संरचना के आधार पर, बॉडी की स्ट्रक्चर के आधार पर, लाइफस्टाइल के आधार पर और फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप के आधार पर जो है ये इसको वर्गीकृत किया गया विटेकर ने 1969 में, और हमें इसको डिस्क्राइब करने की ज़रूरत नहीं है। फिर हमें ये पूरा, इसने तो पूरा यहाँ पर जो है बता रखा है, लेकिन हम इसमें क्या करेंगे, पांच कॉलम बनाएंगे। एक कॉलम में प्रोटिस्टा, फिर मोनेरा, पहले मोनेरा, फिर प्रोटिस्टा, फिर जो है प्लांटी, फिर फंजाई और फिर एनिमली। ठीक है, तो इस तरह से हम इसमें करेंगे। ये पूरा इतना बड़ा लंबा चौड़ा अगर आप करोगे शॉर्ट में तो आपका बड़ा वाला प्रश्न छूट जाएगा। ठीक है, इसलिए आपको इतना बड़ा इसको नहीं करना है। आपको क्या करना है, आप केवल बेसिस लिख दो और उसके बाद में ये मोनेरा के कैरेक्टर, प्रोटिस्टा के कैरेक्टर, प्लांटी के कैरेक्टर और फंजाई के कैरेक्टर और एनिमलाई के कैरेक्टर, बस सिंपल, और उनके एग्जाम्पल। ठीक है, तो इतना ही आपको करना है शॉर्ट में, क्योंकि अगर आप शॉर्ट में इतना लंबा चौड़ा करने लग जाओगे तो आपका पेपर छुटने की संभावना होगी। अब हम लेते हैं phytomastigophora and zoomastigophora. Phytomastigophora, mastic, mastic का मतलब क्या बताया था, फ्लैजिला, यानी इनमें लोकोमोशन के लिए फ्लैजिला है। फाइटो जहाँ शब्द आता है मतलब लाइट से संबंधित है, लाइट से संबंधित है मतलब यहाँ पर क्या है, उसमें क्लोरोप्लास्ट है और वो फोटोसिंथेसिस कर सकता है। और जू जहाँ शब्द आता है मतलब एनिमल से संबंधित है, यानी उसके अंदर क्लोरोप्लास्ट नहीं है, वो अपना भोजन खुद नहीं बना सकता है। तो फाइटोमेस्टिगोफोरा का एग्जाम्पल है युगलिना। ठीक है, तो युगलिना के बारे में हमने पढ़ा हुआ है, वो हम ध्यान में रखें। जूमेस्टिगोफोरा का एग्जाम्पल है ट्राइपेनोसोमा, ट्राइपेनोसोमा और लिशमानिया। तो ट्राइपेनोसोमा और लिशमानिया दोनों आपके सिलेबस में है। ठीक है, अब हम करते हैं इनका अंतर। इनके अंतर में हमें सबसे पहले क्या बताना है, फाइटोमेस्टिगोफोरा में कोशिका द्रव्य में क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है। क्या पाया जाता है, क्लोरोप्लास्ट। फाइटो लाइट से संबंधित है, ठीक है। और जूमेस्टिगोफोरा में क्लोरोप्लास्ट नहीं पाया जाता है। स्वयं पोषी होते हैं जिनमें क्लोरोप्लास्ट है, खुद का भोजन बनाएंगे। जिनमें क्लोरोप्लास्ट नहीं है या तो मृत जीवों पर जिएंगे या प्राणी संभोजी होंगे। तीसरा क्या है, जो भोजन संचित होता है प्लांट्स के अंदर, जो भोजन संचित होता है वो किस रूप में होता है, स्टार्च के रूप में या पैरामाइलोन के रूप में, जो अभी आपने युगलिना में पढ़ा है। जबकि एनिमल्स के अंदर किस रूप में संचित होता है, ग्लाइकोजन के रूप में।
फाइटोमेस्टिगोफोरा में एक से चार कशाब पाए जाते हैं। कितने? फ्लैजिला एक से चार। और जूमेस्टिगोफोरा में एक से अधिक कशाब पाए जा सकते हैं, कभी-कभी चार से भी अधिक कशाब पाए जा सकते हैं। जैसे जियार्डिया का एग्जाम्पल हम लें, आंत्र का ऋषि, तो उसके अंदर बहुत सारे फ्लैजिला है ना। ऋषि नाम ही इसलिए रखा है क्योंकि उसके अंदर बहुत सारे फ्लैजिला है, जियार्डिया, ठीक है। तो इसमें बहुत चार से भी अधिक फ्लैजिला पाए जा सकते हैं, जबकि फाइटोमेस्टिगोफोरा में एक से चार कशाब पाए जा सकते हैं। अब क्लोरोप्लास्ट है तो ये हरे रंग का होता है, ये हरे रंग के होते हैं, और क्लोरोप्लास्ट नहीं है तो ये रंग विहीन होते हैं। उदाहरण युगलिना, क्लेमाइडोमोनास, और इसमें उदाहरण है ट्राइपेनोसोमा, लिशमानिया और जियार्डिया, ठीक है। बहुत आराम से आप ये अंतर लिख सकते हैं। फिर हम लेते हैं डाइजीनिया और मोनोजीनिया। डाइजीनिया और मोनोजीनिया में अंतर क्या है? नाम से ही पता चल रहा है, डाई दो, मोनो एक, जीवन चक्र। अपना ऐसे जीव जो अपना जीवन चक्र एक ही जीव में पूर्ण कर देते हैं वो कहलाते हैं मोनोजेनिक। और ऐसे जीव जिन जो अपना जीवन चक्र दो जीवों में पूरा करते हैं वो क्या कहलाते हैं? डाइजेनिक। अब ये पूरा कर रहे हैं मतलब है तो दोनों क्या? पैरासाइट्स। क्या है? पैरासाइट्स हैं। अब हम लेते हैं डाइजीनिया। डाइजीनिया जीवव्रत में दो माध्यमिक परपोषी होते हैं, जबकि मोनोजीनिया के जीवन व्रत में यानी लाइफ साइकिल में केवल एक परपोषी होता है। माने परपोषी तो है, फिर क्या है? पैरासाइट तो है। एक तो अपना जीवन काल में एक ही परपोषी पर डिपेंड कर रहा है, जबकि दूसरा जो है वो दो परपोषियों पर डिपेंड कर रहा है। डाइजीनिया में एक परपोषी कॉर्डेटा होता है और दूसरा मोलस्का या नॉन कॉर्डेट हम कह दें, है ना। जबकि मोनोजीनिया के अंदर अधिकतर असमतापी प्राणी होते हैं, यानी अधिकतर इनके जो होस्ट है वो क्या है? असमतापी है, यानी मछली है, उभयचर है या सरीसृप है, ये इनके होस्ट होते हैं। तीसरा अंतर क्या है इसमें? अधिकतर कशेरुकी तथा अकशेरुकियों में ये अंतः परजीवी होते हैं, एंडोपैरासाइट्स होते हैं डाइजीनिया, जबकि मोनोजीनिया ज़्यादातर क्या है? एक्सोपैरासाइट्स होते हैं। क्या है? एक्सोपैरासाइट्स होते हैं। अब हमने एक टॉपिक हमारे था कि जो पैरासिटिक एडेप्टेशन परजीवी हैं उनमें कुछ अलग से अनुकूलन की चीज़ें पाई जाती हैं, खासतौर से जो एंडोपैरासाइट्स हैं, प्लेटीहेलमिन्थीज हैं, एंडोपैरासाइट्स हैं, उनके अंदर तो और भी कई प्रकार की एडेप्टेशंस हैं, उनमें से कुछ हम यहाँ पर ध्यान रखेंगे। एंडोपैरासाइट है मतलब एक से अधिक लार्वा पाए जाते हैं, एक्सोपैरासाइट है मतलब एक ही लार्वा पाया जाता है, ठीक है।
एक से अधिक लार्वा मतलब भाई एक आ, उनको सरवाइव करने के लिए ज़्यादा संघर्ष करना पड़ता है एंडोपैरासाइट्स को, तो एक से अधिक लार्वा। फैसियोला का हम ध्यान रखें, फैसियोला में कई प्रकार के लार्वा हैं, redia larva, miracidium larva, cercaria larva, है ना। तो उसको हम ध्यान में रखें फैसियोला को, जो हमारे कोर्स में भी है, तो उसमें हम डाइजीनिया में उसको एक एग्जाम्पल को याद में रख करके चलें। जबकि एक्सोपैरासाइट जो ये है मोनोजीनिया, उसमें एक ही लार्वा अवस्था पाई जाती है जिसे ऑकोमेरिसिडियम कहते हैं। फिर हम लेते हैं कायांतरण में पूर्व लार्वा, कायांतरण में पूर्व लार्वा अवस्था में अलैंगिक जनन होता है, यानी पूर्व लार्वा अवस्था में भी एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा, जबकि मोनोजीनिया के अंदर ऐसा नहीं होता है। सिक्स्थ हम एग्जाम्पल देंगे, फैसियोला बेस्ट एग्जाम्पल है इसका, और मोनोजीनिया का एग्जाम्पल क्या है, पॉलीस्टोमा डेक्टाइलोगायरस या गायरोडेक्टाइलस, ठीक है। तो ये हो गए मोनोजीनिया और डाइजीनिया के अंतर। बहुत सिंपल है, डाइजीनिया का नाम लेते ही हमारे दिमाग में फैसियोला आ जाना चाहिए, <coughs> टीनिया आ जाना चाहिए, है ना, फैसियोला है टीनिया आ जाना चाहिए, और मोनोजीनिया का नाम लेते ही हम पॉलीस्टोमा डेक्टाइलोगायरस गाइनोडेक्टाइलस, ठीक है, ये हमारे दिमाग में आ जाना चाहिए। अब हम लेते हैं विदलन के प्रकारों में के बारे में बताइए। विदलन, विदलन क्या है? जाइगोट जो बनता है, यानी निषेचित जो अंडा है या जाइगोट है, उसमें जो कोशिका विभाजन हो रहा है वो कोशिका विभाजन विदलन कहलाता है। तो विदलन यहाँ पर है निर्धारी प्रकार का और अनिर्धारी, जो हम थोड़ा टाइम पहले पढ़ करके गए थे, आपके डेवलपमेंट बायोलॉजी में बहुत ज़्यादा आएगा, लेकिन फर्स्ट ईयर में आपके लिए इतना बहुत है। निर्धारी विदलन मतलब क्या है? इस प्रकार के विदलन में जो कोरक खंड बन रहे हैं इनका भविष्य पहले से ही निर्धारित है, इनका भविष्य पहले से ही निर्धारित है, और जो निम्न स्तर के जो जीव हैं उनके अंदर निर्धारित प्रकार का विदलन पाया जाता है, तो जिसमें निमेटोडा, एनेलिडा और मोलस्का तक का आ गया, ठीक है। जबकि अनिर्धारी में क्या है, जो कुछ प्राणी जिनमें अनिर्धारी में आएगा इकाइनोडर्मेटा और उसके आगे के सदस्य, इकाइनोडर्मेटा और उसके आगे के कॉर्डेट्स जो है उनके अंदर अनिर्धारी प्रकार का विदलन पाया जाता है। यानी जो विदलन हुआ उसके परिणाम स्वरूप जो कोरक बनते हैं 16 कोशिकीय अवस्था तक या 32 कोशिकीय अवस्था तक प्रत्येक कोशिका के अंदर हर किसी कोशिका को बनाने की या अंग के बनाने की क्षमता पाई जाती है। वो कोशिकाएं या कोरक खंड कैसे होते हैं? पूर्ण सशक्तता रखते हैं, पूर्ण सशक्तता, टोटीपोटेंसी रखते हैं, ठीक है। तो उनका भविष्य पहले से निर्धारित नहीं होता है, अर्थात कोरक अवस्था में ही कुछ कोरक खंडों को पृथक अगर कर दिया जाए या नष्ट कर दिया जाए तो संरचना में कोई परिवर्तन नहीं होगा। हाँ, ऐसा जरूर हो सकता है कि ऐसे जीव की साइज छोटी हो सकती है, लेकिन संरचना पूरी होगी।
जबकि जो निर्धारी प्रकार का है, इनमें यदि डेवलपमेंट के टाइम पर कोरक खंडों को पृथक कर दें या नष्ट कर दें तो उनसे बनने वाली संरचना का विकास भ्रूण में नहीं होगा। तो ये हो गया विदलन के टाइप्स। अब हम लेते हैं प्रोटोस्टोमिया, ड्यूटेरोस्टोमिया। ये पहले भी आपको बता चुके हैं। सबसे पहले हम इसके अंदर जो बताएंगे वो क्या बताएंगे, जैसे ब्लास्टोपोर के अगले यही पहला अंतर ये वाला, दूसरा साइजोसिलोमेट और एंट्रोसिलोमेट वाला, और तीसरा जो है ये विदलन का प्रकार और लार्वा। यही चीज़ मैंने आपको पहले बताई थी कि आप ये चार पॉइंट ही याद रखें और एग्जाम्पल याद रखें। एग्जाम्पल कौन से होंगे प्रोटोस्टोमिया के अंदर, तो कौन से आते हैं, एनालिडा, आर्थ्रोपोडा, मोलस्का तक के, और ड्यूटेरोस्टोमा में युगलिना के आग, युगलिना और सॉरी युगलिना नहीं, क्या बताया था, इकाइनोडर्मेटा और उसके आगे के जो जीव है यानी कॉर्डेट्स हैं उनके अंदर ड्यूटेरोस्टोमा प्रकार का डेवलपमेंट पाया जाता है। अब हम लेते हैं विभिन्न संरचना संगठन का स्तर। विभिन्न संरचना संगठन, जीव द्रव्य संरचना, कोशिकीय संरचना, कोशिका ऊतक, बहुत सिंपल है। सबसे सिंपलेस्ट जीव द्रव्य प्रोटोप्लाज्म। दूसरा उससे क्या बनता है, कोशिका, तो कोशिकीय संरचनात्मक। तीसरा कोशिकाओं से क्या बनता है, ऊतक, तो कोशिका ऊतक। ऊतकों के से क्या बनता है, अंग, तो ऊतक अंग। और लास्ट में है हाईएस्ट वाला अंग तंत्र प्रकार की संरचनात्मक संगठन स्तर, लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। जीवद्रव्य संरचनात्मक संगठन, कोशिकीय cellular level, cell tissue level, tissue organ level और ऑर्गन ऑर्गन सिस्टम लेवल, यानी सारे सिस्टम डेवलप हो जाते हैं। तो ये है अकशेरुकी प्राणियों में निम्नलिखित संरचनात्मक संगठन का स्तर पाया जाता है। संघ निमेटोडा के प्रमुख लक्षण। निमेटोडा शब्द आते ही हमारे दिमाग में आना चाहिए गोलकृमि। क्या आना चाहिए, गोलकृमि। गोलकृमि आते ही हमारे दिमाग में एस्केरिस आ जाना चाहिए, और एस्केरिस की डिटेल स्टडी हमने की है, एस्केरिस की डिटेल स्टडी आपके सिलेबस में है। तो गोलकृमि आते ही हमारे दिमाग में एस्केरिस का चित्र आना चाहिए। तो निमेटोडा का अर्थ मैंने आपको पहले भी बताया था, आपको सबसे पहला पॉइंट उसके अर्थ का लिखना है। नीमा मतलब थ्रेड और निमेटोडा योट्स मतलब रूप, यानी थ्रेड के रूप का, सूत्र के रूप का। तो ये क्या कहलाएगी, निमेटोडा। ये जलीय भी हो सकते हैं, स्थलीय भी हो सकते हैं, परजीवी भी हो सकते हैं। इनमें खंड नहीं पाया जाता है। आप अपने दिमाग में एस्केरिस डालकर चलो, आप अपने दिमाग में एस्केरिस सोचोगे, सारे कैरेक्टर आप अपने आप लिखते जाओगे। खंड नहीं पाया जाता है, त्रिस्तरीय होते हैं, द्विपार्श्व सममित होते हैं, बेलनाकार होते हैं, शीर्ष अस्पष्ट होता है, मतलब ऐसा क्लियर नहीं है कि हेड वेड हो उसमें। देह भित्ति में, देह भित्ति में बाहरी, सबसे बाहर की तरफ क्या है, दृढ़ स्क्लेरोप्रोटीन की एक क्यूटिकल है।
एक क्यूटिकल स्तर, उसके नीचे एपिडर्मिस, और एपिडर्मिस में भी क्या है? सिंसीशियल, बहुकेंद्रीय। ये शब्द बहुत इंपॉर्टेंट है, सिंसीशियल, यानी इसमें जो एपिडर्मिस है उसमें न्यूक्लियस एक क्रम में व्यवस्थित है, बहुकेंद्रीय, ठीक है। एपिडर्मिस के नीचे क्या है? मस्कुलर लेयर है, उसमें भी एकल स्तर है, सिंगल लेयर ऑफ मसल, और उसमें भी कौन सी मसल्स हैं? अनुदैर्ध्य मसल्स पाई जाती हैं, लॉन्गिट्यूडनल मसल्स पाई जाती हैं। इनमें पक्ष्माभों का अभाव होता है। फिर ये हो गया बॉडी, देह भित्ति से संबंधित, बॉडी वॉल से संबंधित। पाचन तंत्र किस प्रकार का है? सीधी आहार नाल पाई जाती है, सीधी आहार नाल, और उस आहार नाल में जैसे स्टमक है, इंटेस्टाइन है, इस तरह का कोई विभाजन नहीं है, केवल मुख, मुख के बाद में क्या है? बकल कैविटी छोटी सी, इसके बाद में फेरिंग्स है। फेरिंग्स कैसा होता है? मस्क्यूलर, पेशीय। फेरिंग्स कैसा होता है? मस्कुलर होता है और सीधी आहार नाल है। देह भित्ति और आहार नाल के बीच में जो गुहा है वो सीलो, सीडोसिलोम प्रकार की है। परिवहन और श्वसन तंत्र अलग से नहीं है, अलग से कोई परिवहन का सिस्टम नहीं है, अलग से कोई श्वसन तंत्र नहीं है। उत्सर्जन तंत्र नालों या ग्रंथिया, ग्रंथिल अंग का बना होता है। उत्सर्जन तंत्र याद आते ही आपके दिमाग में आना चाहिए एच प्रकार का, एस्केरिस में पढ़ा है हमने एच प्रकार का। फिर हम लेते हैं तंत्रिका तंत्र में परिआंत्रीय वलय पाया जाता है, एक आगे की तरफ और एक पीछे की, पश्च तंत्रिकाएं निकलती हैं। परिआंत्र वलय यानी पेरी इंटेस्टाइनल रिंग शेप का ऊपर की तरफ है और उसी से आगे की तरफ और पीछे की तरफ तंत्रिकाएं निकलती हैं। इनका डायग्राम दिखाऊंगी मैं अभी आपको, और ये एस्केरिस का डायग्राम है सारे, ये आपने अपने उसमें पढ़े भी होंगे। नर व मादा में बिल्कुल स्पष्ट अंतर होता है बाहर से दिखने में, बाहर से दिखने में बिल्कुल स्पष्ट अंतर होता है। आ, ये भी आप लोगों का पूरा प्रश्न बनता है। मेल और फीमेल का जो ये डाइमॉर्फिज्म है, ये विदलन किस प्रकार का है इसके अंतर्गत? डिटर्मिनेट प्रकार का और सर्पिल प्रकार का विदलन इसमें पाया जाता है। डेवलपमेंट डायरेक्ट प्रकार का है। अब आप कुल मिलाकर देखो, यहाँ पर हमें अगर किसी के कैरेक्टर लिखने हैं, पहले हमें क्या लिखना है, उसके शब्द का अर्थ। शब्द का अर्थ लिखने के बाद में हम उसके बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन जो है ना, यानी सिलोम के बारे में या लेयर्स के बारे में, उनके बारे में, संरचना के बारे में बताने के बाद हम उसका बॉडी वॉल, फिर उसका digestive system, excretory system, reproductive system, respiratory system, सारे सिस्टम अगर हम याद में रखें और एक एक पॉइंट बताते जाएं तो ये हमारे लिए बहुत आसान होगा और कोई भी पॉइंट छूटेगा भी नहीं। ठीक है, अब हम लेते हैं इसमें आगे, ये 500 शब्दों का हम नहीं लेंगे, ये जनरल कैरेक्टर्स, ये 500 शब्दों का नहीं लेंगे। मैं भी आपको कुछ डायग्राम बताना चाहूँगी एस्केरिस वाले, जो आपको ये एस्केरिस से संबंधित ये सारे जो है आपको याद रहेगा।
लॉन्ग क्वेश्चन आंसर्स मैंने इसलिए नहीं लिए कि आप लोगों ने यूनिट तो करी है, अब वो इतने बड़े क्वेश्चन अगर हम लेंगे तो बहुत बोरिंग हो जाएगा, ठीक है, इसलिए मैंने लॉन्ग क्वेश्चंस इसमें नहीं लिए। एक ये डायग्राम आप याद रखें सिमेट्री के आधार में लेते हुए, एक ये डायग्राम आप याद रखें फर्स्ट यूनिट के अंदर जो इम्पोर्टेंट है, एक ये डायग्राम आप याद रखें प्रोटोस्टोमिया और ड्यूटेरोस्टोमिया को लेकर के, एक ये डायग्राम आप याद रखें सेगमेंटेशन को लेकर के, एक ये जो आपको बताया था मैंने प्रोटोजोआ का जो मेजर क्लासिफिकेशन है सार्कोमेस्टिगोफोरा, ये सार्कोमेस्टिगोफोरा, स्पोरोजोआ, निडोस्पोरा और सीलियोफोरा, ठीक है। तो ये आप स्कैन कर लो चाहो तो, और चाहो तो आपकी बुक में भी है, ये आप बहुत आसानी से इसमें कर सकते हो। एक ये डायग्राम आप याद रखें हाइड्रोजोआ, स्काइफोजोआ, क्यूबोजोआ और एंथोजोआ, इससे संबंधित बहुत सारे प्रश्न बनेंगे। निडेरिया के वर्गीकरण का सार संक्षेप। अब हम आगे चलते हैं इसमें। ये है एस्कैरिस की बॉडी वॉल की संरचना। एस्कैरिस की बॉडी वॉल की संरचना में क्या है, ये अलग से भी प्रश्न आ सकता है आपका एस्कैरिस की बॉडी वॉल से संबंधित। ये आउटर लेयर हो गई, इनर लेयर हो गई और सबसे बाहर एक क्यूटिकल। क्यूटिकल के अंदर सिंसीशियल एपिडर्मिस, सेल्स, सेल्स बटे हुए नहीं दिख रहे हैं, केवल क्या दिख रहा है, न्यूक्लियस की लाइन दिख रही है जो अरेंज है, ठीक है, यानी अलग से एपिडर्मल सेल्स कहीं नहीं दिख रहे हैं। तो सेल्स की जगह क्या है यहाँ पर, ये न्यूक्लियस की लाइन दिख रही है। उसके बाद में मसल्स केवल लॉन्गिट्यूडनल प्रकार के, मसल्स केवल क्या है, लॉन्गिट्यूडनल प्रकार के। ये तो बहुत सिंपल सा इजी सा डायग्राम है, इसकी यूट्यूब भी बनाई हुई है मैंने, आप चाहो तो देख सकते हो। और ये इसकी एलिमेंट्री कैनाल, कहीं से कुछ अलग से मोटा पतला नहीं है, सीधी स्ट्रेट ट्यूबलाइक स्ट्रक्चर है। बस फैरिंक्स जो है इसकी, ये माउथ हो गया, माउथ के बाद में ये बकल कैविटी हो गई, और ये फैरिंक्स वाला भाग जो है ये मस्कुलर होता है, बाकी स्ट्रेट ये है, और ये एनस में ओपन हो रही है। ये इसका जो है एक्सक्रीटरी सिस्टम, एच आकार का एक ही सेल है। ये इसका नर्वस सिस्टम, ये ऊपर एक वलय है, रिंग है, नर्व रिंग, और इस रिंग से आगे की तरफ नर्व्स जा रही हैं और पीछे की तरफ नर्व्स जा रही हैं। ये मेल और फीमेल का डिफ्रेंशिएशन का बहुत इंपॉर्टेंट और छोटा सा और आसान सा क्वेश्चन भी इस पर बनता है, सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म, ठीक है, या सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म मेल और फीमेल एस्कैरिस का, इससे भी बहुत सारे छोटे बड़े प्रश्न आपके बनते हैं। तो इस तरह से मैं उम्मीद करती हूँ कि जो फर्स्ट यूनिट है आप लोगों की, उसके जो शॉर्ट और वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस हैं वो आप बहुत आसानी से जो है बहुत अच्छी तरह से अटेम्प्ट कर पाएंगे। Best wishes for your exams. Thank you.